ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आसमान से एक टूटा सितारा है देखो हम कहते हैं क्या खूब नज़ारा है देखो यही के लोग हैं जो बस्तियां जलाते हैं हमारा है यह देश कितना प्यारा है देखो सब चाहते हैं इंसान इंसान बने पर कोई खुद को इंसान नहीं बनता है देखो। कहते हैं जब आग लगती है तो धुआं भी उठता है। दिल्ली फसाद की आग ठंडी हुई है पर अवाम में गुस्सा खौफ डर आज भी नज़र आ रहा है। आग किसने लगाई और क्या इन दंगाइयों पर कार्रवाई हुई सवाल तो वहीं के वहीं खड़े हैं। विपक्ष मोदी हुकूमत पर जमकर बरस रहा है पर मोदी हुकूमत है कि कुछ असर ही नहीं हो रहा। टीवी डिबेट में आज भी नफरत फैलाने का काम सियासी पार्टियों की जानिब से किया जा रहा है। तकरीबन पचास के करीब लोगों की जान चली गई, कईयों के बच्चे मारे गए, कईयों के पति चल बसे, वालिद भी गुजरे। जिन लोगों ने यह आग लगाई इनके बच्चे भी सही सलामत हैं और वह खुद भी मज़े से ज़िंदगी जी रहे हैं। अभी तक कपिल शर्मा, प्रवेश वर्मा, अनुराग ठाकुर गिरफ्तार नहीं हुए। सैकड़ों वीडियोस वायरल हो चुके हैं जिसमें पुलिस के किरदार पर सवाल उठाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील भानुप्रताप ने तो सीधे सीधे अमित शाह को इस फसाद के लिए जिम्मेदार ठहराया और गिरफ्तार करने की मांग फरमाई। भानुप्रताप ने तमाम हालात को भाजपा संघ परिवार को जिम्मेदार ठहराया। उसी तरह से आम आदमी पार्टी के संजय सिंह ने यह सब अमित शाह का किया कराया है ऐसा कहा और सवाल पूछा कि जब फसाद चल रहा था, अब दिल्ली जल रही थी, तब अमित शाह और नरेंद्र मोदी कहाँ थे? रतनलाल हेड कांस्टेबल और अंकित शर्मा इंटेलिजेंस ऑफिसर था, इनकी भी मौत वाक़ हो गई है। पर अंकित शर्मा के भाई का कहना है कि अंकित शर्मा को भी जय श्री राम के नारे लगाकर मारा गया। वहीं कांग्रेस ने भी गृह मंत्री अमित शाह को जिम्मेदार ठहराते हुए इस्तीफा देने की मांग की तो भाजपा ने वही अपना पुरा, पुराना राग अलापते हुए वारिस पठान, ताहिर हुसैन, शर्जील इमाम का नाम लिया। पर सवाल यह उठता है कि वारिस पठान पर तो मुकदमा दर्ज हुआ है, आम आदमी पार्टी के ताहिर हुसैन को पार्टी से भी निकाला गया है और एफआईआर भी हुई है। शर्जील इमाम तो जेल में है, पर क्या भाजपा के नफरत के सौदागर जिन्हें अदालत ने तक फटकार लगाई उन्हें क्यों अब तक गिरफ्तार नहीं किया गया? ताहिर हुसैन के घर पर पेट्रोल तेजाब की रिपोर्ट पेश करने वाली मीडिया सबसे ज़्यादा नुकसान किसी धर्म विशेष के लोगों का होने पर रिपोर्ट नहीं दिखाती। घरों पर जिस तरह के गुलेल बनाकर खास लोगों के घरों को निशाना बनाया गया, उर्दू स्कूलों तक जलाया गया, यानी किस कदर नफरत इनके दिलों में बसी हुई है। मासूम बच्चों की किताबें जलाई गई। फसाद का तरीका बिल्कुल गुजरात की तर्ज पर रहा।
कईयों का कहना है अक्सर यह भी देखा जाता है कि कोई बाहरी आकर फसाद मचाकर चले जाते हैं, लेकिन जिस तरह तैयारी के साथ फसाद किया गया और चुन चुन कर अकलियतों को निशाना बनाया गया, यह पूर्व नियोजित था। जब कपिल मिश्रा ने पुलिस अफसर के सामने खुलेआम धमकी दी थी तो बिना सोचे समझे नहीं दी थी, बल्कि यह एक पहले से तयशुदा था कि फसाद की तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी। बीबीसी के एक रिपोर्ट के मुताबिक ताहिर हुसैन को तो बलि का बकरा बनाया गया, जबकि ताहिर हुसैन एक वीडियो में खुद फसादियों से बचने की गुहार लगा रहा था। कई जगह पर पुलिस दंगाइयों के साथ खड़ी नजर आई तो दंगाई आगजनी करते वक्त पुलिस तमाशाई भी दिखाई दे रही थी। यहाँ तक कि कहा जा रहा है कि कपिल मिश्रा दंगाइयों की रहबरी भी कर रहा था। मतलब नफरत की सियासत किस कदर इंतहा पर पहुंच चुकी है। दिल्ली के फसाद ने देश को हिलाई दिया। दिल्ली दिल वालों की कहा जाता है, पर इन्हीं पर दिलों में नफरत के दरारे फिरका परस्तों की जानिब से पैदा की गई। भले हम हिंदू मुस्लिम एकता के किस्से बयान कर रहे, पर सच्चाई यह है कि गंगा जमुनी तहजीब जो दिल्ली की मिट्टी में होने की बात कहते थे, फिरका परस्त नफरत की दीवार खड़े करने में कामयाब हो गए। गोदी मीडिया हर रोज एक नई कहानी बनाती है, किसी और को जिम्मेदार ठहराती है, असल मुजरिमों को बगल दिया जाता है। भारत की मीडिया मरकजी हुकूमत से सवाल करने की हिम्मत नहीं रखती, पर विदेशी मीडिया ने प्रधानमंत्री गृह मंत्री की खूब आलोचना की जा रही है। वाशिंगटन पोस्ट में दिल्ली तशद्दुद पर छपी रिपोर्ट में कहा गया कि नरेंद्र मोदी के सियासी सफर में यह दूसरा मौका है जब बड़े फिरकावाराना फसाद हुए, जब वह खुद इख्तदार पजीर रहे। अखबार ने लिखा है कि गुजरात में 2002 की मुस्लिम कश फसाद के दौरान मोदी इख्तदार पजीर थे। मोदी रियासत के वजीर आला थे। गार्डियन ने अपने इदारिया में वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर तंज करते हुए लिखा है, इन्होंने काफ़ी देर बाद अमन की अपील की, जबकि बहुत कुछ जल चुका था और इस नुकसान की भरपाई नहीं हो सकती, ना ही तफरके की सियासत पर पर्दा डाला जा सकता है। इंडिपेंडेंस ने 27 फरवरी को अपनी रिपोर्ट में लिखा है, नरेंद्र मोदी पर तंज इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि फसाद को रोकने में वह नाकाम रहे। यह भी इंडिपेंडेंट ने लिखा है कि फसादी मोदी के नारे लगा रहे थे। न्यूयॉर्क टाइम्स ने कहा कि मोदी फसाद रोकने में नाकाम रहे और इसी वजह से बयालीस लोगों की जान चली गई। दिल्ली फसाद की पूरी दुनिया में मजम्मत की जा रही है। अमेरिका के इंसानी हुकूक तंजीम ने मोदी सरकार पर सवाल उठाए हैं और साथ में 2002 के फसाद का भी जिक्र किया गया। तुर्की के तैयब अर्दोगान ने मोदी हुकूमत की नाकामी का कहा कि मुसलमानों के जान माल के नुकसान पहुंचाया गया। अमरीकी डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर बर्नी सैंडर्स ने दिल्ली फसाद पर मोदी हुकूमत को घेरते हुए भारत अमेरिका हथियार सौदेबाजी पर भी सवाल उठाए। कुल मिलाकर दिल्ली फसाद सियासी पार्टियों की साजिश या सियासी मुफाद हासिल करने के लिए किया हो, पर इससे मुल्क की बदनामी तो हो ही रही है। पर समझ में नहीं आ रहा कि आखिर मुल्क के सियासतदानों को समझ आखिर कब आएगी। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।